जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं agniveer army bharti 2024 के Form Apply Date के बारे में। देखिए दोस्तों, ऑफिशियली जो है Form Apply Date को लेकर एक नई अपडेट आया है जो आज की इस वीडियो में जानेंगे और आप सभी इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा agniveer army भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट के लिए। तो देखिए दोस्तों, ये आप सभी जो न्यूज़पेपर देख रहे हैं ये 11 जनवरी का न्यूज़पेपर है। इसके अलावा दोस्तों अन्य काफ़ी सारे न्यूज़पेपर में भी ये जानकारी दिया गया है जो आगे आपको बताएंगे। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, ये जो न्यूज़पेपर है भास्कर का न्यूज़पेपर है और इसमें बताया गया है अग्निपथ योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 2024-25 को लेकर आगामी 8 फरवरी से 21 मार्च तक चलेगी। यानी कि जो फॉर्म अप्लाई का अपडेट देख सकते हैं 8 फरवरी से लेकर 21 मार्च तक यहाँ पे बताया गया है। और मैंने भी आप सभी को बताए थे कि आपका फॉर्म जो है फरवरी के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएगा, तो सेम वैसा ही यहाँ पे बताया गया है, आप सभी देख सकते हैं। इस अवधि के दौरान पोर्टल खुला रहेगा। यहाँ पर देखेंगे सेना भर्ती कार्यालय चरखी दादरी के निदेशक कर्नल आनंद साकले ने जानकारी देते हुए बताया है कि ऑनलाइन परीक्षा के लिए अभ्यर्थी द्वारा प्रति आवेदक परीक्षा शुल्क 250 रुपये का भुगतान करना होगा। यहाँ पे दोस्तों जो ये जानकारी है, इसके बारे में जो जानकारी है आप सभी यहाँ पे देखेंगे चरखी दादरी के जो कर्नल है आनंद साकले, उनके द्वारा जो है ये जानकारी दिया गया है। और 250 रुपया जो है आपको पेमेंट इसमें करना होगा परीक्षा शुल्क के। यहाँ पे देखेंगे परीक्षा शुल्क के रूप में आप सभी को पता होगा पिछले बार भी 250 रुपया का पेमेंट था। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे भर्ती वर्ष 2024-25 के लिए अग्निवीर की भर्ती दो चरणों में की जाएगी। प्रथम चरण में आपका ऑनलाइन कंप्यूटर आधारित एग्जाम होगा, यानी कि कॉमन एंट्रेंस एग्जाम आपका कंडक्ट होगा। इसके बाद दोस्तों देखेंगे वह द्वितीय चरण में भर्ती रैली होगी, यानी कि द्वितीय चरण में आपका जो फिजिकल टेस्ट है, मेडिकल टेस्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सभी प्रोसेस आपका होगा। भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार के लिए अपना नाम वेबसाइट पर join Indian army dot nic dot in पर पंजीकरण कराना अनिवार्य है। तो दोस्तों इस नोटिस इसमें अगर आप सभी देखेंगे तो यही बताया गया है कि आपका फॉर्म जो है 8 फरवरी से लेकर 21 मार्च तक चलेगा और 250 रुपया आपका एप्लीकेशन फ़ी रहेगा। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे और आप सभी जानकारी देखेंगे, कर्नल आनंद साकले ने बताया कि रेवाड़ी, भिवानी, चरखी दादरी, महेंद्रगढ़ जिले के जिन युवाओं का जन्म 1 अक्टूबर 2003 से 30 अप्रैल 2007। देखिए दोस्तों इसमें जो एज लिमिट आपका है 1 अक्टूबर 2003 से लेकर 30 अप्रैल 2007, इसके बारे में मैंने आपको पहले ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियो में बता चुका हूं कि यही आपका एज लिमिट रहने वाला है। अगर आपका जन्म 1 अक्टूबर 2003 से लेकर 30 अप्रैल 2007 के बीच में हुआ है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में ऑलरेडी आपको पता होगा, पहले मैंने आपको बताए हैं। और इसमें आप सभी को पता है कि टेंथ ट्वेल्थ लेवल का आपका भर्ती होता है, जीडी के लिए टेंथ और इसके अलावा दोस्तों क्लर्क और टेक्निकल के लिए ट्वेल्थ रहता है।
तो उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अन्य जो न्यूज़पेपर है उसमें भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देखेंगे ये जो न्यूज़पेपर आप देख रहे हैं ये अमर उजाला का है और डेट आप सभी देखेंगे यहाँ पे, इसमें भी डेट आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ग्यारह जनवरी की यहाँ पे न्यूज़पेपर ये है और अग्निवीर भर्ती के लिए 8 फरवरी से होगा ऑनलाइन आवेदन शुरू और 11 जनवरी का ये अमर उजाला का जो है न्यूज़पेपर है, आप सभी यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए दोस्तों इसमें भी बताया गया है कि आपकी जो फॉर्म है वह 8 फरवरी से शुरू होगा और 21 मार्च तक जो है चलेगा। और एज लिमिट जो है, जैसे कि आप सभी को बताए हैं कि जन्म जो है 1 अक्टूबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 के बीच होना चाहिए और उसी के बारे में यहाँ पे भी जानकारी कंप्लीट आपको देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा दोस्तों इस बार हो सकता है कि जो टेक्निकल ट्रेड है उसमें आईटीआई जो कैंडिडेट किए होंगे उनके लिए जो है कुछ यहाँ पे मार्क्स जो है एक्स्ट्रा दिया जाएगा। अगर वे फॉर्म अप्लाई करते हैं कुछ बेनिफिट जो है मिलेगा आईटीआई या डिप्लोमा कैंडिडेट को टेक्निकल ट्रेड में, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। हालांकि नोटिफिकेशन का आप सभी वेट कीजिए, उसमें कंप्लीट डिटेल्स मिलेगा। तो इसमें अभी यहाँ पे दिया गया है कि जो डिप्लोमा और आईटीआई वाले कैंडिडेट है उनको टेक्निकल ट्रेड में जो है छूट मिल सकता है या अलग से जो है मार्क्स उन्हें जो है यहाँ पे दिया जा सकता है। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे, यही आपका अपडेट है। और कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आप सभी बिल्कुल रेडी हो जाइए अब आपका एग्जाम के लिए, क्योंकि अगर फरवरी में आपका फॉर्म शुरू हो जाता है तो अप्रैल में आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। तो अप्रैल जो है ज़्यादा समय नहीं है आपके पास, सीबीटी एग्जाम आपका अप्रैल में कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और आप सभी अपनी तैयारी करते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।